स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार A r Carrier point में। Bihar board के क्लास टेंथ और ट्वेल्व की सेंटअप परीक्षाएं समाप्त हो चुका है, तो ऐसे में अब वक्त है कि सेंटअप परीक्षा से हमें क्या जानकारी देकर सेंटअप परीक्षा क्या बतला कर हमें गया है और हमें अब से अपने तैयारी की रणनीति में अर्थात कि अपने पढ़ने के तरीका में क्या क्या बदलाव करना चाहिए, उस बात को हम लोग आज के इस वीडियो में समझने जा रहे हैं। क्योंकि आपको बचपन से सिखाया जाता है, कोई भी कहानी आपको पढ़ाया या सुनाया जाएगा तो लास्ट में एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है कि इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली, क्योंकि ज़िंदगी का हर कहानी हमको कुछ ना कुछ सिखा कर जाता है और सफल पुरुष वही होता है कि उस कहानी से शिक्षा लेकर और उसे जो भी अच्छा ज्ञान उसको मिलता है उसको अपने आने वाले समय में बदलाव करे, तभी वो सफल बनता है। चाहे वो ज़िंदगी में सफलता की हम बात करें या आप किसी गेम जैसे क्रिकेट जैसे मैच की ही उदाहरण ले तो वहाँ पर भी कभी कभी आप देखेंगे कि एक हारने वाला टीम भी उपयुक्त समय पर अपने फील्डर, बॉलर और बैट्समैन में बदलाव करके और उस मैच को जीत जाता है। उसी तरह परीक्षा का भी खेल है, यहाँ पे भी एक सामान्य विद्यार्थी भी टॉपर बन सकता है यदि वो समय पे जो जो उसे शिक्षा मिलता है उसे ग्रहण करके और थोड़ी थोड़ी सामान्य सामान्य बदलाव अपने पढ़ाई के तरीका में करता है तो वो भी टॉपर बन सकता है। तो यदि आपको भी इस साल अच्छा अंक लाना है तो ये पांच जो आज की जानकारी इस वीडियो में आपको दिया जा रहा है इसको अपने दिमाग में रखकर पढ़ते समय हमेशा इस बात का ध्यान रखें और इसी हिसाब से पढ़ाई करें तो आप देखिएगा आपके उम्मीद से ज़्यादा अंक फाइनल बोर्ड परीक्षा में मिलेगा। आज के जो हम चर्चा करेंगे उस सेंटअप परीक्षा के आप जानते हैं प्रश्न पत्र हमारे सामने है, सभी विषय की परीक्षाओं का प्रश्न पत्र आ चुका है। तो इसके इस प्रश्न पत्र के गहन और विस्तृत अध्ययन करने के बाद हम आपको बता रहे हैं कि सेंटअप परीक्षा से कौन से पांच रहस्य सामने निकल कर आए हैं जिसको आपको अपने तैयारी में जरूर शामिल करना चाहिए। तो यदि आप भी Bihar board के छात्र हैं और अपने तैयारी से संबंधित कोई भी जानकारी बिल्कुल सही और सटीक विश्लेषण के साथ देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, इस क्लास को लाइक कर दीजिए और आइए समझते हैं एक एक जानकारी को क्या पांच महत्वपूर्ण शिक्षा हमको देकर चला गया सेंटअप परीक्षा, जिसको अपने आपको पढ़ाई के रणनीति में जरूर शामिल करना चाहिए। तो पहला जो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी हमको मिला है वो है इस साल के लिए सबसे अच्छा और सबसे महत्वपूर्ण जानकारी कि आपका अभी तक सिलेबस कम नहीं हुआ है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के वजह से Bihar board एक ऐसा इकलौता बोर्ड बन गया है जो सिलेबस कम नहीं किया है। तो इस बात से हमको ये शिक्षा मिला कि आपको हंड्रेड परसेंट आपको किसी भ्रम की स्थिति में नहीं रहना है, आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस कवर करके जाना है फाइनल बोर्ड परीक्षा में। तो ये सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है क्योंकि सभी सिलेबस के हर बिंदु से प्रश्न आ रहे हैं। तो आप जो भी किसी भ्रम या किसी के बहकावे में आकर जो सिलेबस के पार्ट आप छोड़े होंगे उसको शेष दिनों में बिल्कुल समय कम है, फिर भी आप उसको कवर करने का प्रयास करें। तो पहला जानकारी आपको ये मिला। चलिए आगे बढ़ेंगे, दूसरी जानकारी की बात करेंगे कि जो सेंटअप परीक्षा हमें सिखा कर गया है। दूसरा जानकारी ये है सबसे महत्वपूर्ण कि इस साल के सेंटअप बोर्ड परीक्षा के सभी प्रश्न आपके एस सी जो Bihar board का ओरिजिनल बुक आता है, एनसीईआरटी पैटर्न पे आधारित रहता है, एससीईआरटी बिहार पब्लिकेशन का बुक, उसी का आप अध्ययन करें। वहीं से सभी प्रश्न आए थे सेंटअप परीक्षा में और वहीं से फाइनल बोर्ड परीक्षा में भी आएंगे। यदि आप उस बुक का अध्ययन करके जाते हैं तो एक भी प्रश्न बाहर नहीं आएगा, इतना आप विश्वास रखें। तो इसलिए एससीईआरटी बुक जो पतला पतला सा हर सब्जेक्ट का आता है उसको जरूर एक से दो बार, अभी समय है से समय में उसको जरूर पढ़ जाएं। किसी भी प्राइवेट पब्लिकेशन से ज़्यादा उपयोगी इस साल के बोर्ड परीक्षा में सिद्ध होंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे और तीसरे नंबर शिक्षा की बात करेंगे जो सेंटअप परीक्षा में सिखा कर गया, वो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी ये दे दिया है सेंटअप परीक्षा कि इस साल सेंटअप परीक्षा में प्रश्नों की रिपीटेशन अर्थात कि पुनरावृत्ति बहुत ज़्यादा हुआ है। यदि आप क्वेश्चन बैंक का अध्ययन किए होंगे तो आप देखे होंगे। तो इसलिए प्रश्नों की पुनरावृत्ति को ध्यान में रखते हुए अभी जो शेष समय है इसमें आप सबसे ज़्यादा फोकस होकर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का अध्ययन करें, क्योंकि फाइनल बोर्ड परीक्षा में भी इस साल जैसे सेंटअप बोर्ड परीक्षा में प्रश्न पत्र रिपीट किए हैं, वैसे ही उम्मीद के मुताबिक बहुत ज़्यादा प्रश्न आपको फाइनल बोर्ड परीक्षा में भी रिपीट करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से। तो तीसरा शिक्षा आपको यही मिला कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का अध्ययन करना है। चलिए आगे बढ़ेंगे, चौथे नंबर शिक्षा की बात करेंगे जो सेंटअप परीक्षा में सिखाया है वो ये है कि प्रश्न जो है इस साल बिल्कुल आसान स्तर से आ रहे हैं। अब आसान और कठिन स्तर कहना ये बड़ा ही कठिन विषय होता है, क्योंकि ये विद्यार्थी के प्रकृति पर निर्भर करता है। जो स्टूडेंट अच्छा से अध्ययन करते हैं उनको हर प्रश्न आसान लगता है, पर जो स्टूडेंट कुछ नहीं पढ़े हैं, जिनको कोई प्रश्न की जानकारी नहीं, उनको हर प्रश्न कठिन लगता है, क्योंकि वो कोई प्रश्न जानते ही नहीं है। लेकिन हम जो ये आसान स्तर आपको बता रहे हैं, ये हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर था कि 2020, 2019, 2018 के मुताबिक इस साल सेंटअप परीक्षा के प्रश्न पत्र बिल्कुल आसान स्तर के थे। इसी के मुताबिक 2020, 19, 18 से आपके इस साल के बोर्ड परीक्षा में प्रश्न बिल्कुल आसान स्तर के ही आएंगे, क्योंकि यह Bihar board का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है कि जिस स्तर के प्रश्न आपको सेंटअप परीक्षा में मिले हैं उसी स्तर के प्रश्न आपसे फाइनल बोर्ड परीक्षा में ही आएंगे। तो इससे आपको क्या जानकारी मिला कि आपको आसान आसान प्रश्न भी तैयार करके जाना है, जो आपके चैप्टर में जो आपको लगता होगा कि ये तो बिल्कुल आसान है, नहीं पूछेगा, उस पर भी आपको ध्यान देकर पढ़ाई करने की आवश्यकता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, पाँच नंबर शिक्षा बात करते हैं जो सेंटअप परीक्षा से हमें मिला है, वो है कि परीक्षा पैटर्न में अभी तक कोई बदलाव नहीं हुआ है। 2020 वाले पैटर्न पर ही प्रश्न आएगा आपका 2021 बोर्ड परीक्षा में भी। कोई भी जितना ऑब्जेक्टिव आपको 2020 में पूछा गया था, जितना सब्जेक्टिव 2020 में पूछा गया था, जितना समय आपको दिया गया था, उतना ही objective, subjective, short answer type, long answer type प्रश्न आपको 2021 बोर्ड परीक्षा में भी मिलेंगे। तो परीक्षा पैटर्न में कोई बदलाव नहीं हुआ है। तो ये सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा हमको देकर गया है सेंटअप परीक्षा। इसके साथ साथ सबसे इन सभी पांचों शिक्षाओं से महत्वपूर्ण शिक्षा एक और देकर चला गया है कि आपके आने वाले बोर्ड परीक्षा बिल्कुल करीब है, तो आपको बिल्कुल सतर्क होकर और एक सजग स्टूडेंट की तरह पढ़ाई में लग जाना चाहिए। और अब बिल्कुल समय कम है, तो आपको थोड़ा सा भी समय बर्बाद नहीं करना चाहिए, तभी आपका बोर्ड परीक्षा में अच्छा अंक आ पाएगा। तो यही पांच रहस्य जो हमको सिखा कर गया है सेंटअप बोर्ड परीक्षा। यदि इस पांच रहस्यों को आप अपने पढ़ने के तरीका में अभी से बदलाव करते हैं तो उम्मीद रखिएगा कि आपका बहुत अच्छा अंक बोर्ड परीक्षा में आ जाएगा। इस वीडियो का एकमात्र उद्देश्य, इस वीडियो से आपको यही शिक्षा ग्रहण करना है कि सेंटअप परीक्षा हमें जो ये पांच ज्ञान बता कर गया है, इस मुताबिक आपको अपने तैयारी के, यदि आप पढ़ने से ऐसे ही पढ़ रहे होंगे तब तो आपको कोई बदलाव करने की आवश्यकता नहीं, यदि नहीं पढ़ रहे होंगे तो इस रूप में आप जरूर ढल जाइएगा, तभी आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और यदि आप थोड़ा सा सीरियस स्टूडेंट होंगे तो यदि इन पांच बातों का अपने पढ़ाई में शामिल कर लेते हैं तो आप टॉपर भी बन सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कोई भी दिक्कत समस्या होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। जैसा आप कमेंट में लिखेंगे आपके उस क्लास के साथ फिर हम आपके साथ चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।